Salman khan के करीबी दोस्त और राजनेता बाबा सिद्दीकी के मर्डर के बाद फिल्मी सितारों की प्रतिक्रियाएं रुकने का नाम नहीं ले रही हैं। Lawrence bishnoi के गैंग ने उनकी हत्या की जिम्मेदारी ली है, जिस पर अब निर्देशक Ram Gopal Varma का भी गुस्सा फूट गया है और उन्होंने सोशल मीडिया पर गैंगस्टर को लेकर खरी खोटी सुनाई है। बाबा सिद्दीकी का मामला इन दिनों काफी गरमाया हुआ है। सोशल मीडिया पर वायरल पोस्ट में जेल में बंद गैंगस्टर Lawrence bishnoi के गैंग ने राजनेता की हत्या की जिम्मेदारी ली और बताया है कि वह Salman khan के करीबी थे, इसलिए उनको टारगेट किया गया। इसके बाद से मामले ने और अधिक तूल पकड़ लिया है और तमाम फिल्मी सितारे इस पर अपनी राय रख रहे हैं। इस कड़ी में अब नया नाम निर्देशक Ram Gopal Varma का जुड़ रहा है, जिन्होंने इस पूरी घटना पर अपना रिएक्शन देते हुए Lawrence bishnoi पर तंज कसा है। आग और सत्या जैसी फिल्मों को लेकर लोकप्रियता हासिल करने वाले Ram Gopal Varma अपने बेबाक अंदाज के लिए जाने जाते हैं। इस बार बाबा सिद्दीकी की हत्या और Salman khan को लेकर Ram Gopal Varma ने अपने ऑफिशियल हैंडल एक्स एक के बाद एक ट्वीट किए हैं, जिसमें उन्होंने Lawrence bishnoi को लेकर लिखा है, एक स्टार को मारकर हिरन की मौत का बदला वो शख्स लेना चाहता है जिसने 700 लोगों की गैंग फेसबुक से बनाई है। वकील से वह गैंगस्टर बन गया, पुलिस उसको हिरासत में नहीं ले सकती क्योंकि वह जेल में सरकार के संरक्षण में है। अब उसने स्टार के करीबी दोस्त का सरेआम मर्डर करवा दिया। विदेशों से उसके प्रवक्ता बयानबाजी करते हैं। ऐसी स्क्रिप्ट अगर किसी फिल्म लेखक के पास होती तो यकीनन तौर पर उसे कोई नहीं पूछता और महज बकवास करार देते हुए उसके साथ मारपीट भी हो जाती है। इस तरह से Lawrence bishnoi को लेकर Ram Gopal Varma ने अपनी राय रखी है। अगले ट्वीट में उन्होंने और खुलकर अपनी राय रखी है। इसके बाद Ram Gopal Varma ने एक और ट्वीट किया है, जिसमें उन्होंने Lawrence bishnoi के पशु प्रेम को लेकर सवाल उठाया है। film-maker ने लिखा है, 1998 में जब हिरन को मारा गया था तो उस वक्त Lawrence bishnoi की उम्र 5 साल की थी और वह एक छोटा बच्चा था। Bishnoi ने 25 साल तक अपनी नाराजगी को कायम रखा और 30 साल की उम्र में उसने ये ऐलान कर दिया कि उसके जीवन का एकमात्र लक्ष्य Salman khan को मारना है, ताकि वह उस हिरण की हत्या का बदला ले सके। क्या ये पशु प्रेम है जो चरम पर है या भगवान एक अजीब मजाक कर रहे हैं?
इन ट्वीट्स के माध्यम से Ram Gopal Varma ने गैंगस्टर Lawrence bishnoi पर निशाना साधा है और इशारों ही इशारों में Salman khan के पक्ष में अपनी बात रखी है। तो दोस्तों, आपकी क्या राय है हमारे इस वीडियो के बारे में, हमें हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। For more Bollywood news please subscribe to our channel Bollywood hiccups.
It's caught in the.